नमस्कार, आज हम इस वीडियो में इलेक्ट्रिकल की और कुछ इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन के बारे में डिटेल में डिस्कशन करेंगे। और अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो देखो आज का पहला क्वेश्चन शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन देखो, the gas used in halogen lamp is. देखो जो हेलोजन लैंप होता है उसमें ये चार ऑप्शन में से कौन सा टाइप ऑफ गैस का यूज किया जाता है? हीलियम गैस का यूज किया जाता है, या फिर हेलोजन गैस का यूज किया जाता है, या फिर आर्गन गैस, या फिर नाइट्रोजन गैस का यूज किया जाता है। तो इसका आंसर होगा जो हेलोजन लैंप होता है इसमें हेलोजन गैस का यूज किया जाता है। तो ऑप्शन नंबर टू होगा इसका करेक्ट आंसर। तो ये हेलोजन गैस क्या होता है देखो हम सब जानते हैं। देखो ये वाला ये है पीरियोडिक टेबल, इसकी जो है सेवनटीन्थ रो है इसको हम क्या कहते हैं, इस सेवनटीन्थ रो को हम हेलोजन फैमिली कहते हैं। मतलब इसमें जितना सारा एलिमेंट होता है, देखो ये येलो वाला जो होता है इसमें जितना सारा एलिमेंट होते हैं सभी के सभी क्या होता है ना हेलोजन गैस होते हैं। इसमें कौन कौन सा है, फ्लोरीन है, क्लोरीन है, ब्रोमीन, आयोडीन, ये सब हमारे क्या होते हैं हेलोजन गैस होते हैं। इसी गैस को हम इस हेलोजन लैंप में यूज करते हैं। ज़्यादातर हम क्या करते हैं ना ब्रोमीन और आयोडीन, ये जो दो गैस है इसी दो गैस को ज़्यादातर हम हेलोजन लैंप में यूज करते हैं, ब्रोमीन और आयोडीन। तो देखो इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा ना, इस क्वेश्चन का आंसर जो हेलोजन लैंप होता है उसमें हेलोजन गैस का यूज करते हैं। ऑप्शन नंबर टू होगा इसका करेक्ट आंसर, जिस गैस हमारा पीरियोडिक टेबल की सेवनटीन्थ रो में मिलता है। तो ऑप्शन नंबर टू होगा इसका करेक्ट आंसर। Then देखो next question, insulation of LT cable is tested at the voltage of. देखो LT cable low tension cable जो होता है उसकी इंसुलेशन हम ये चार ऑप्शन में से कौन सा वोल्टेज में टेस्ट करते हैं, 600 वोल्ट में, या फिर 1000 वोल्ट में, या फिर 1000 किलो वोल्ट में, या फिर नॉन ऑफ this. तो इसका आंसर होगा जो एलटी केबल होता है उसके लिए हम 1000 वोल्ट या फिर 1 किलो वोल्ट के भी कहते हैं, 1 किलो वोल्टेज में इसकी इंसुलेशन हम टेस्ट करते हैं। तो ऑप्शन नंबर टू होगा इसका करेक्ट आंसर। देखो इधर ये जो है इधर केबल की क्लासिफिकेशन है, 1000 वोल्ट मीन्स 1 किलो वोल्ट तक उसको क्या कहते हैं हम एलटी केबल कहते हैं। उसके बाद देखो 11 के वी तक या 11000 वोल्ट तक हम एचटी या फिर हाई टेंशन केबल कहते हैं, और 22 के वी से लेकर 33 के वी तक सुपर टेंशन या फिर एसटी टाइप केबल कहते हैं। और उसके बाद देखो 33 के वी से लेकर 66 के वी तक एक्स्ट्रा हाई टेंशन केबल या फिर ई एच टी केबल कहते हैं, और 132 के वी से ऊपर अगर होगा तो उसको क्या कहते हैं, एक्स्ट्रा सुपर वोल्टेज केबल कहते हैं। ये आपको याद रखना होगा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, बहुत सारा एग्जाम में आता है। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा ना, वन के वी या फिर 1000 volt, option number two is the correct answer. Then देखो next question, two way switch are used in. देखो जो टू वे स्विच होता है उसको हम इंडस्ट्रियल वायरिंग में यूज करते हैं, या फिर पावर वायरिंग में यूज करते हैं, या फिर रोड वायरिंग में यूज करते हैं, या फिर स्टेयरकेस वायरिंग में यूज करते हैं। तो इसका आंसर होगा जो टू वे स्विच होता है उसको हम स्टेयरकेस वायरिंग में यूज करते हैं। ऑप्शन नंबर फोर होगा इसका करेक्ट आंसर। तो टू वे स्विच क्या होता है, देखो देखो ये जो फिगर है ये हमारा नॉर्मल स्विच होता है, इसमें देखो दो ही इनपुट रहता है, देखो ऊपर में एक है नीचे एक है। लेकिन जो टू वे स्विच होता है, ये वाला फिगर देखो, जो टू वे स्विच है उसमें तीन टू पॉइंट है, one two three, three point होता है, इसको टू वे स्विच कहते हैं। इसको कहाँ पर यूज किया जाता है ना, स्टेयरकेस वायरिंग में यूज किया जाता है। ये वाला फिगर देखो, स्टेयरकेस वायरिंग क्या होता है, ये सीढ़ी है, जब हम नीचे से देखो नीचे से जब सीढ़ी में उठेंगे तो उस टाइम सीढ़ी के नीचे एक स्विच रहता है और सीढ़ी के ऊपर में और एक स्विच रहता है, बीच में एक बल्ब रहता है। जब हम सीढ़ी से ऊपर उठेंगे तो अब नीचे जो स्विच होता है उसको ऑन करेंगे तो ये लाइट जलेगा। अगर हम जब हम सीढ़ी को पार करते हैं, ऊपर पहुंचते हैं, तो अब क्या करेंगे, ये जो स्विच है इसको ऑफ करेंगे तो ये लाइट बंद होगा। फिर जब हम ऊपर से नीचे आएंगे तो ये जो स्विच है इसको ऑन करेंगे तो ये लाइट जलेगा। फिर नीचे जब पहुंचेंगे उसमें फिर ये स्विच को ऑन ऑफ करेंगे तो ये लाइट बंद होगा। तो इसको कहते हैं स्टेयरकेस वायरिंग। और इस स्टेयरकेस वायरिंग में हम ये टू वे स्विच का यूज करते हैं। तो ऑप्शन नंबर फोर होगा इसका करेक्ट आंसर। Then देखो next question, a hydrometer is use to test. देखो जो हाइड्रोमीटर होता है उसमें हम ये चार में से किसको टेस्ट करते हैं, स्पेसिफिक ग्रेविटी को टेस्ट करते हैं या फिर करंट को या फिर पावर को या फिर वोल्टेज को। तो इसका आंसर होगा जो हाइड्रोमीटर होता है इससे हम क्या करते हैं ना, स्पेसिफिक ग्रेविटी को टेस्ट करते हैं। तो ऑप्शन नंबर वन होगा इसका करेक्ट आंसर। देखो ये स्पेसिफिक ग्रेविटी जो होता है इसको हम हाइड्रोमीटर से ज़्यादातर हम बैटरी का चार्जिंग कंडीशन, ये जो बैटरी होता है हमारा उसका फुल चार्ज है या फिर हाफ चार्ज है या फिर फुल्ली डिस्चार्ज है, इसी कंडीशन को हम जानने के लिए हाइड्रोमीटर का यूज करते हैं। तो कैसे यूज करते हैं देखो, जब बैटरी में जो लिक्विड होता है जिसको हम इलेक्ट्रोलाइट भी कहते हैं, उसमें अगर हाइड्रोमीटर से 1.12 मेजर करता है तो उस कंडीशन में जो बैटरी होता है वो फुल्ली डिस्चार्ज होता है, मीन्स कोई भी चार्ज नहीं होता है। और अगर उस इलेक्ट्रोलाइट में जो हाइड्रोमीटर होता है वो 1.20 मेजर करता है तो उससे हमें क्या मालूम होता है ना, जो बैटरी होता है वो हाफ चार्ज कंडीशन में होता है। और जब ये हाइड्रोमीटर 1.28 मेजर करेगा तो हमें मालूम होगा कि जो बैटरी होता है वो फुल चार्ज कंडीशन में होता है। ये आपको याद रखना होगा। 1.12 में डिस्चार्ज कंडीशन में रहता है, 1.20 में हाफ चार्ज कंडीशन में रहता है बैटरी, और 1.28 जब हाइड्रोमीटर मेजर करता है तो बैटरी फुल चार्ज कंडीशन में रहता है। ये आपको याद रखना होगा। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा, जो हाइड्रोमीटर होता है वो स्पेसिफिक ग्रेविटी को मेजर करता है। Option number one is the correct answer. Then देखो next question, an electric current that periodically reverse is called. देखो करंट नॉर्मली टू टाइप होता है, एक होता है एसी जिसको कहते हैं अल्टरनेटिंग करंट, दूसरा होता है डीसी जिसको कहते हैं डायरेक्ट करंट। तो एक करंट जो पीरियोडिकली रिवर्स होता है, एक टाइम फिक्स टाइम होता है, उसी टाइम में वो रिवर्स होता है, उसको हम कौन सा करंट कहेंगे, एसी करंट कहेंगे या फिर डीसी करंट कहेंगे या फिर पल्सेटिंग करंट कहेंगे या फिर नन ऑफ this. तो इसका आंसर होगा, हम सब जानते हैं जो पीरियोडिकली रिवर्स होता है वो अल्टरनेटिंग करंट ही होता है। देखो ये वाला फिगर देखो, ये एक पीरियड में, दूसरा ये और एक पीरियड में, ठीक से देखो एक पीरियड में यहाँ से जाकर यहाँ तक, दूसरा पीरियड में यहाँ से यहाँ तक, तो एक फिक्स पीरियड में वो रिवर्स होता है, उसको क्या कहते हैं, ऑल्टरनेटिंग करंट कहते हैं। लेकिन जो डीसी होता है वो स्ट्रेट होता है, कोई रिवर्स नहीं होता है, ये स्ट्रेट लाइन जाता है, तो इसकी, इसलिए इसको डायरेक्ट करंट कहते हैं। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा? और एक बात देखो, ये पल्सेटिंग करंट क्या किसका कहते हैं, जिसमें एसी के साथ डीसी मिलकर रहता है वो होता है पल्सेटिंग करंट। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा ना, पीरियोडिकली रिवर्स जो होता है वो ऑल्टरनेटिंग करंट होता है, तो ऑप्शन नंबर वन होगा इसका करेक्ट आंसर। तो नेक्स्ट क्वेश्चन, ये transformer has maximum efficiency when. देखो जो ट्रांसफार्मर होता है वो मैक्सिमम एफिशिएंसी कौन सी कंडीशन, ये चार ऑप्शन में से कौन सा कंडीशन में एक ट्रांसफार्मर मैक्सिमम एफिशिएंसी शो करता है। मैक्सिमम एफिशिएंसी मतलब क्या होता है, लॉसेस कम रहेगा, मिनिमम लॉसेस रहेगा, उसी को ही क्या कहते हैं, मैक्सिमम एफिशिएंसी। तो ये चार ऑप्शन में से कौन सा कंडीशन में होता है, जब आयरन लॉस और कॉपर लॉस दोनों बराबर होते हैं, या फिर जब आयरन लॉस ज़्यादा होता है कॉपर लॉस कम होता है, या फिर जब आयरन लॉस और फ्रिक्शन लॉस दोनों बराबर होते हैं, या फिर जब आयरन लॉस कम होता है कॉपर लॉस ज़्यादा होता है। तो देखो इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा, very very important question. Transformer maximum efficiency जब आयरन लॉस और कॉपर लॉस दोनों बराबर इक्वल होते हैं उस कंडीशन में एक ट्रांसफार्मर मैक्सिमम एफिशिएंसी शो करता है, तो ऑप्शन नंबर वन होगा इसका करेक्ट आंसर। Then देखो next question, silicon and silicon boron and germanium are which type of material. देखो सिलिकॉन, बोरॉन और जर्मानियम ये तीनों कौन सा टाइप ऑफ मटेरियल होता है, कंडक्टर होते हैं या फिर सेमीकंडक्टर या फिर इंसुलेटर या फिर none of this. Very very important question. देखो सिलिकॉन, बोरॉन, जर्मानियम ये तीनों हमारा क्या होते हैं, सेमीकंडक्टर होते हैं। ऑप्शन नंबर टू होगा इसका करेक्ट आंसर। ये वाला फिगर देखो, हम सब जानते हैं जो मटेरियल होता है नॉर्मली थ्री टाइप होता है, एक कंडक्टर होता है, दूसरा सेमीकंडक्टर, तीसरा इंसुलेटर। कंडक्टर मीन्स इसमें करंट आसानी से फ्लो होगा, रेजिस्टेंस बहुत कम होता है। और जो इंसुलेटर होता है इसमें रेजिस्टेंस ज़्यादा होता है, करंट आसानी से फ्लो नहीं होता है। और जो सेमीकंडक्टर होता है इसमें क्या होता है, दोनों के बीच वाला मीन्स कंडक्टर जो इसमें करंट आसानी से फ्लो होगा, इसमें इंसुलेटर में करंट आसानी से फ्लो नहीं होता है। लेकिन ये जो सेमीकंडक्टर होता है इसमें कंडक्टर से कम स्पीड में करंट फ्लो होगा, लेकिन जो इंसुलेटर से ज़्यादा स्पीड में करंट फ्लो होता है, ये होता है सेमीकंडक्टर। और इसमें हमारा कौन कौन आता है, silicon, germanium, selenium, gallium arsenide और जर्मानियम, ये सभी हमारा सेमीकंडक्टर होते हैं। और जो कंडक्टर होते हैं, देखो कंडक्टर क्या होता है, कंडक्टर गोल्ड होते हैं, सिल्वर, कॉपर, आयरन, एल्यूमिनियम। और इंसुलेटर क्या होते हैं, glass, rubber, oil, plastic, diamond, ये सब होते हैं हमारा इंसुलेटर। तो आपको ये सब याद रखना होगा। तो सिलिकॉन, बोरॉन, जर्मानियम हमारा सेमीकंडक्टर होते हैं, ऑप्शन नंबर टू होगा इसका करेक्ट आंसर। Then देखो next question, sparking occurs when load is switched off because this circuit is very very important question. देखो जब हम किसी लोड का जो स्विच होता है उसको ऑफ करते हैं तो स्पार्किंग होता है, स्विच में स्पार्किंग होता है। तो स्पार्किंग क्यों होता है? क्योंकि सर्किट में इंडक्टेंस रहता है, या फिर सर्किट में रेजिस्टेंस रहता है, या फिर सर्किट में कैपेसिटेंस रहता है, या फिर सर्किट में इंपिडेंस रहता है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। जब हम लोडेड स्विच को ऑफ करते हैं तो उस कंडीशन में जो स्पार्क होता है वो इसलिए होता है क्योंकि सर्किट में हमारा इंडक्टेंस रहता है। ऑप्शन नंबर वन होगा correct answer. Very very important question.
देन देखो next question, the mass of material deposited over an electrode is proportional to the. देखो जब ये देखो फैराडे लॉ ऑफ इलेक्ट्रोलाइसिस में क्या होता है ना, ये देखो ये कॉपर है और ये एक मेटल है। जब हम इसको कॉपर को पॉजिटिव के साथ कनेक्शन करेंगे और ये मेटल को हम नेगेटिव के साथ कनेक्शन करते हैं, इस कंडीशन में क्या होता है, जब इलेक्ट्रिसिटी फ्लो करते हैं तो इधर से जो प्योर के कॉपर होता है वो इधर से आकर इस मेटल के ऊपर क्या होता है, एक लेयर बनता है, इसके ऊपर एक लेयर बनता है। देखो इस फिगर में भी बना हुआ है, देखो ये जो ये एक लेयर बनता है कॉपर का, इधर से आकर धीरे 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 क्या होता है ना, इसके ऊपर एक लेयर बनता है। तो क्वेश्चन में है इ-, इ-, इधर से जो मेटल कॉपर का मेटल है, कितना अमाउंट ऑफ मेटल इस मेटल के ऊपर लेयर बनता है वो किस पर डिपेंड करता है, करंट के ऊपर, जितना करंट फ्लो होता है उस पर, या फिर quantity of electricity and electrochemical equivalent के ऊपर, या फिर टाइम के ऊपर, या फिर वोल्टेज के ऊपर। तो इसका एक फॉर्मूला आता है M is equal to Z I T. Z होता है इलेक्ट्रोकेमिकल इक्विवेलेंट, आई होता है करंट। तो क्या होगा इसका आंसर होगा M is equal to Z Q भी कहते हैं। तो देखो जेड होता है जो इलेक्ट्रोकेमिकल इक्विवेलेंट होता है वो जेड होता है, और जो क्यू होता है वो क्वांटिटी ऑफ इलेक्ट्रिसिटी होता है। तो इसीलिए जो ऑप्शन नंबर टू है quantity of electricity and electrochemical equivalent, ये दोनों के ऊपर डिपेंड करता है कितना अमाउंट ऑफ मटेरियल इस एनोड से लिबरेटेड होकर ये जो कैथोड है इसके ऊपर डिपॉजिट होता है, वो डिपेंड करता है क्वांटिटी ऑफ इलेक्ट्रिसिटी के ऊपर और इलेक्ट्रोकेमिकल इक्विवेलेंट के ऊपर। तो ऑप्शन नंबर टू होगा इसका करेक्ट आंसर, क्योंकि इसका फॉर्मूला आता है मास, जितना मास में आता है mass is equal to Z into I into T, और ये जो आई टी होता है ये क्यू होता है, तो इसीलिए M equal to Z into Q होता है। जो क्यू होता है ये क्यू क्वांटिटी ऑफ इलेक्ट्रिसिटी होता है, और जो जेड होता है वो इलेक्ट्रोकेमिकल इक्विवेलेंट होता है। तो इसलिए ऑप्शन नंबर टू होगा इसका करेक्ट आंसर। तो आज के लिए इतना ही, थैंक्स फॉर वॉचिंग। और अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा।